Welcome investor, stock in the news में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और जो भी लोग हमारे चैनल को रेगुलर फॉलो कर रहे हैं वो देख रहे हैं कि किस तरीके से हम demand और supply के जो concept है उसको एनालिसिस करते हैं और एनालिसिस करके आपको सिक्योर और सेफ ट्रेड यहाँ पर अवेलेबल कराते हैं। तो चलिए देखते हैं कल का जो वीडियो हमने अपलोड किया था, अगर आपने देखा होगा तो यहाँ पर देखिए हमने बताया था कि Tech Mahindra को बाय करना है सेवन एटी थ्री से सेवन सेवेंटी फाइव तक और स्टॉप लॉस बताया था सेवन सेवेंटी थ्री का, टारगेट था eight hundred, eight hundred eleven, eight twenty five का। तो चलिए देखते हैं आज ये स्टॉक, आज का डेट है बाईस सितंबर दो हज़ार बीस और आज ये स्टॉक ओपन हुआ था सेवन नाइंटी थ्री पे। और जैसे कि आप देख पा रहे कल एक अच्छी खासी गिरावट के बाद हमने ये बाय का यहाँ पर आपको एक demand supply based technical analysis दिया था और इसने आज लो बनाया सेवन सेवेंटी टू का और हाई बनाया एट हंड्रेड इलेवन का और वन पॉइंट सिक्स एट परसेंट का प्रॉफिट इसने दिया है इक्विटी को और उसी के साथ एट हंड्रेड पॉइंट फोर फाइव पे ये स्टॉक क्लोज हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक तो फर्स्ट हम रिव्यू ले लेते हैं। हमने कहा था कि आपको इस demand zone में थर्टी मिनट्स का कैंडल देखिए, इस demand zone में प्राइस आया और हमको हमने आपको बताया था कि यहाँ पर एक क्या है डेली ट्रेंड लाइन है। तो आप देख पा रहे हैं प्राइस demand zone के अंदर आया, थर्टी मिनट के कैंडल पे यहाँ पे अच्छी खासी क्लोजिंग भी दी है और यहाँ तक प्राइस आया। उसके बाद इस कैंडल पे हमें बाय करना था, सेवन एटी पर हमें बाय करना था और जब जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि इसका जो फर्स्ट टारगेट है वो एट हंड्रेड का यहाँ पर कंप्लीट हो गया और सेकंड टारगेट होते होते चूक गया और उसके बाद यहाँ ने यहाँ पर हल्का सा रिट्रेसमेंट दिया है। तो ये था बाईस आज का जो ट्रेडिंग सेशन था उसका एनालिसिस। हम जब भी कोई ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाहते हैं तो हमें पता होना चाहिए कि हम किस पोजीशन पे, किस लेवल पे और कहां पर हम बाय कर रहे हैं। क्या हम बॉटम पर खड़े हैं, क्या हम टॉप पे खड़े हैं, क्या हम demand के पास खड़े हैं या supply के पास खड़े हैं, और उसके बाद स्टॉक का प्राइस कहाँ किस डायरेक्शन में मूव करेगा ये हमें पता होना चाहिए, तभी कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करने में एक अच्छा खासा प्रॉफिट हमें मिलता है। अगर देखिए इस demand zone के अंदर यहाँ पर प्राइस आया, इसने यहाँ पर सपोर्ट लिया हुआ है, आप देख पा रहे हैं डेली ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लिया और उसके बाद अगर हम यहाँ पर सेवन एटी पर भी लेते हैं तो यहाँ पर देखिए ट्वेंटी रुपीज का जो एट हंड्रेड है ट्वेंटी रुपीज का, और यहाँ पर सेकंड टारगेट नहीं हो पाया, फिर भी अच्छा खासा ट्वेंटी रुपीज का जो प्रॉफिट है, मिनिमम प्रॉफिट ट्वेंटी रुपीज का यहाँ पर अचीव हो चुका है वन डे के ट्रेडिंग सेशन में।